आज मैं लेके आया हूँ फिलिप्स की तरफ़ से एक बहुत बढ़िया सराउंड स्पीकर और आज हम इसकी करेंगे unboxing और चेक करेंगे इस बॉक्स में हमें क्या कंटेंट्स देखने को मिल जाते हैं। ये मॉडल है फिलिप्स का T V seven five eight seven और अगर इसके फीचर्स की बात करें तो 5.1 स्पीकर्स आपको देखने को मिल जाते हैं, जो कि मैंने आपको बताया सराउंड साउंड देखने को मिलता है। 7000 सीरीज़ है ऑप्टिकल कनेक्शन देखने को मिल जाएँगे यूएसबी कनेक्शन देखने को मिल जाएँगे एसडी कार्ड आप इसमें लगा सकते हो एफएम रेडियो आपको देखने को मिल जाएगा और ऑडियो इनका सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। भाई और बहुत सारे इसके बढ़िया बढ़िया फीचर्स है और ये सेटअप कैसे करना है उन सब की बात करेंगे बट फटाफट इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। सबसे पहले हमें हमारे पाँचों स्पीकर देखने को मिल जाते हैं। इन सबको निकाल लेते हैं, हम फटाफट बाहर रख लेते हैं। ये पाँचों ही हमारे सैटेलाइट स्पीकर्स है, जो कि सराउंड साउंड बनाने में हेल्प करते हैं। इनके साथ साथ हमें यहाँ पे एक रिमोट भी देखने को मिल जाता है और हमें कुछ वायर्स देखने को मिल जाती है। अब फटाफट इस वाले थर्मोकोल को भी हटा देते हैं और नीचे हमारा मेन सब वूफर जो कि 100 वोट का सब वूफर है, उसे चेकआउट कर लेते हैं। तो ये है इसका 100 वोट का वूफर, इसे भी फटाफट इसकी पन्नी हटा लेते हैं। और मेन इंपॉर्टेंट चीज़ तो डिज़ाइन तो भैया इसका काफ़ी ज़ोरदार है, सामने की तरफ़ से काफ़ी फ्यूचरिस्टिक और बढ़िया लुक है। ये नोब है, हाँ यस, सो ये वॉल्यूम का नोब है, ये ऐसे घूम जाएगा और ये बटन है इसके ऊपर की तरफ़ जो कि प्रेस हो जाएँगे। ऊपर को थोड़ी देर में चेकआउट कर लेंगे, बाकी साइड से भी फटाफट अनबॉक्स कर लेते हैं। और ये है इसका फिफ्थ सैटेलाइट स्पीकर, पाँच स्पीकर और एक सब ऊपर, तो पार्टी हार्ड होने वाली है। ये इसकी बहुत सारी केबल्स है, तो सबसे पहले आपको कनेक्ट करना भी बता देता हूँ कि आपको इसे कनेक्ट कैसे करना है और फर्स्ट सेटअप कैसे करना है आपको। तो सबसे पहले ओवरऑल डिज़ाइन की बात कर लेते हैं और स्टार्ट करते हैं हमारे स्पीकर से। स्पीकर जैसे कि आप देख सकते हो सामने तरफ़ से इस तरह से दिखता है, जो कि मेन हमारी जो यूनिट है जहाँ से आवाज़ आएगी, जिसमें एक ड्राइवर हमें इसके अंदर देखने को मिल जाएगा। ये कुछ नहीं है, ये केवल डिज़ाइन पर्पज़ के लिए बनाया हुआ है। और बात करें पीछे की, तो पीछे आपको हर स्पीकर के पीछे इस तरह से एक मिल जाएगा, जिसकी वजह से आप इसे वॉल पे हैंग कर सकते हो और अच्छे सराउंड साउंड का मज़ा ले सकते हो। अगर बात करें हमारे मेन सबवूफर यूनिट की, तो जैसा कि मैंने आपको बताया सामने की तरफ आपको इस तरह से देखने को मिल जाएगा, जिसमें ये हमारा रिमोट है। रिमोट पे भैया देखो बहुत सारे बटन्स अवेलेबल हैं और सारे बटन आप अपनी स्क्रीन पे देख ही सकते हो। एक एक बटन का तो मैं क्या बताऊं। इसमें खास बात एक बताने वाली ये है कि आप इसमें हर स्पीकर का साउंड कंट्रोल कर सकते हो कि आपको फ्रंट स्पीकर से ज़्यादा चाहिए वॉल्यूम कम चाहिए, बैक स्पीकर से चाहिए ज़्यादा चाहिए कम चाहिए, तो उसके लिए आप ये वाले जो बटन्स है आपके रियर वाले या फिर फ्रंट वाले जो स्पीकर्स है, इनका बटन्स के जो वॉल्यूम है कम ज़्यादा कर सकते हो, और ये सेंटर वाले जो स्पीकर की वॉल्यूम कम ज़्यादा कर सकते हो, बेस को डायरेक्टली कम ज़्यादा कर सकते हो और ओवरऑल वॉल्यूम कम ज़्यादा कर सकते हो। तो कस्टमाइजेशन की जो ऑप्शंस है इस स्पीकर में बहुत सारे देखने को मिल जाते हैं। तो बात करें इसकी बाकी फ्रंट की, तो फ्रंट में जैसे कि आप देख सकते हो काफ़ी ग्लासी डिज़ाइन आपको देखने को मिलता है, और इस ग्लासी डिज़ाइन में ये वाला जो लीवर है घूम के आपकी वॉल्यूम एडजस्ट करेगा। जैसे कि आप देख सकते हो हमें यहाँ पर एक डिजिटल डिस्प्ले देखने को मिलती है, जिसमें हम सारे वॉल्यूम को एडजस्ट कर सकते हैं।
साथ साथ ये जो बटन्स है, ये तो बटन है आपका इनपुट कंट्रोल करने के लिए कि आप इसमें कैसा इनपुट डाल सकते हो। ये ट्रैक आगे पीछे करने के लिए या कम ज़्यादा करने के लिए और ये पॉज या प्ले करने का बटन देखने को मिल जाता है। तो अगर इसकी कनेक्टिविटी की बात करें, जैसे कि आप देखते हो अभी इस पर ऑक्स लिखा आ रहा है। अगर हम इस बटन को दबाएँगे तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो A C three optical connection Bluetooth U S B S D card F M और ये सारे ऑप्शन आपको आसानी से देखने को मिल जाएँगे। इसमें अगर टॉप की बात करेंगे तो टॉप में हमें यहाँ पर एक यूएसबी कनेक्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे एक एसडी कार्ड का स्लॉट देखने को मिल जाएगा। और बात करें इसकी सबवूफर यूनिट की तो सबवूफर यूनिट के अंदर यहाँ पर साइड में हमें बहुत बढ़िया एक मैश देखने को मिल जाएगा, जहाँ पर हमारा वूफर प्लेस्ड है। और साथ ही साथ आपको जो हवा पास करने का जो हर हर वूफर में होता है, वो आपको इस साइड पे यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो बात कर लेते हैं इसके इनपुट और आउटपुट पोर्ट्स की कि आपको आपके स्पीकर में क्या क्या इनपुट आउटपुट पोर्ट्स देखने को मिल जाते हैं। सबसे ऊपर जैसे कि आप देखोगे, आपको ऑप्टिकल केबल का इनपुट देखने को मिल जाता है। उसके बाद आपको 5.1 चैनल के जो front front speaker, back speaker, satellite speaker, woofer, तो वो सारे अलग अलग यहाँ पे आपको 5.1 चैनल के लिए आपके इनपुट देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद आपको ऑक्स के थ्रू जो इनपुट्स है वो देखने को मिल जाते हैं कि आपको इसको ऑक्स के थ्रू कनेक्ट करना है तो उसका इनपुट आपको देखने को मिल जाता है। और साथ साथ ये सारे आपको आउटपुट देखने को मिल जाते हैं। तो फटाफट हमारे पाँचों स्पीकर्स को सबवूफर के साथ कनेक्ट कर लेते हैं, जिसके लिए आपको आपको पाँचों ही स्पीकर को, ये जो पाँच है ना होल्स, इनके अंदर आपको इनकी जो वायर है, जो आरसी कनेक्टर है, इसको आपको डायरेक्टली इसमें डाल देना है और ऐसे ही आपको बाकी सारे पाँच स्पीकरों को कनेक्ट कर लेना है। इसके साथ आपको बहुत सारी केबल्स भी देखने को मिल जाती है, जिसमें ये शायद ऑप्टिकल के हैं, सारे आरसी कनेक्टर हैं मेनली, बट हमारे यूज़ का अभी डेमोन्स्ट्रेशन के लिए सबसे यूजफुल रहेगा ये आरसी टू ऑक्स कनेक्टर। इसको भी आपको आपका जो स्पीकर है उसमें पीछे मैंने जो दिखाया था, ये जो ऑक्स वाला इनपुट था, तो इसमें हम रेड वाले को रेड वाले में डाल देंगे और वाइट वाले को वाइट वाले में डाल देंगे। और अब जो ऑक्स की केबल है इसको डायरेक्टली अब हम कनेक्ट कर सकते हैं हमारे स्मार्टफोन या किसी भी चीज़ के साथ, ताकि आप उससे ऑडियो आउटपुट ले पाए। तो इसमें आपको पांच स्पीकर देखने को मिल जाते हैं, जिसमें आपको दो मिलते हैं पीछे की तरफ लगाने के लिए। तो जस्ट फॉर एग्जाम्पल अगर आप सामने बैठे हो जस्ट लाइक मी, और सामने बैठने के बाद आपके सामने ही टीवी रखा है जिसमें आप इस यूनिट को कनेक्ट करने वाले हो, तो टीवी के पास सबवूफर रहेगा और सबवूफर के साथ ही आप जो एक सेंटर वाला स्पीकर है, जो कि जस्ट फॉर एग्जांपल ये है, उसको रखोगे। उसके बाद जो दो मेन स्पीकर्स है वो आपके एक लेफ्ट साइड पे और एक राइट साइड पे प्लेस होंगे, और जो बाकी बचे हुए दो स्पीकर है वो आपके राइट साइड बैक में और लेफ्ट साइड बैक में वहां पे प्लेस होगी। तो ये सब करने के बाद आपको एक अच्छा खासा 5.1 का सराउंड साउंड देखने को मिल जाएगा। इसके लिए फिलिप्स ने बहुत अच्छा काम कर रखा है कि आपको तीन स्पीकर में, इसमें, इसमें और इसमें छोटी वायर दे रखी है। जस्ट फॉर एग्जांपल इतनी वायर है आपको इन स्पीकर्स में।
बट जो हमारे बैक साइड पर लगेंगे तो उसके लिए हमें चाहिए लंबी वायर, तो उसमें इतनी सारी वायर दे रखी है जिसकी मदद से आप इसे बैक साइड तक भी आगे लगाने के बाद बैक साइड तक भी कनेक्ट कर सकते हो। और अगर वायर छोटी पड़ती है तो आप मार्केट से जाके आरसी एक्सटेंशन केबल ला सकते हो और उनको कनेक्ट करने के बाद आपकी वायर और लंबी हो जाएगी। तो बिल्ड के बाद बात कर लेते हैं साउंड आउटपुट की भी कि साउंड कैसा देखने को मिल जाता है। तो साउंड बहुत ही ज़्यादा रिच है, आपको 70 परसेंट एट्टी परसेंट तक भी अगर आप चले जाते हो ना तो साउंड में कोई भी डिस्टॉर्शन नहीं देखने को मिलती। हालांकि 100 परसेंट वॉल्यूम पे हल्की सी डिस्टॉर्शन है जो कि अच्छे अच्छे स्पीकरों में भी देखने को मिल जाती है। तो ऑन एन एवरेज बहुत कमाल के स्पीकर्स हैं। तो फटाफट साउंड टेस्ट की तरफ चलते हैं और देख लेते हैं ये स्पीकर कैसा है। सो अब हम करने वाले हैं इसका साउंड टेस्ट। मैंने फोकस स्पीकर पे रखा हुआ है तो अभी थोड़ा मैं ब्लर दिख रहा हूँ और ये हम साउंड टेस्ट करने वाले हैं विद लैपटॉप, मतलब ऑक्स के थ्रू। ब्लूटूथ के थ्रू मैंने टेस्ट किया, ब्लूटूथ के थ्रू मुझे 5.1 का उतना खास अच्छा आउटपुट नहीं मिला, बट ऑक्स के थ्रू काफ़ी अच्छा आउटपुट है। और let's start the sound test. थोड़ा नो कॉपीराइट साउंड बजाने पड़ेंगे, नहीं तो मज़ा तो पंजाबी म्यूजिक में आता है। खैर, सक्शन बहुत तगड़ा है इसका भाई।
ਕਾਲਾ ਸੂਟ ਪਾ ਕੇ ਨੀ ਤੂੰ ਅੱਗ ਲੱਗਦੀ, ਥੋੜੀ ਨੋਟੀ ਲੱਗੇ ਥੋੜੀ ਖੰਗ ਲੱਗਦੀ।
तो भैया इसको टेस्टिंग करी और हमने हर तरह से बजा के देख लिया, आगे पीछे ऊपर नीचे। सबसे बढ़िया इसका साउंड आउटपुट आपको देखने को मिलेगा ऑक्स के अंदर, जो आपको 5.1 का सराउंड साउंड का जो पूरा मज़ा है वो आपको देखने को मिलेगा ऑक्स के अंदर। ब्लूटूथ में अच्छा वर्क करेगा बट वो एक तरह से स्टीरियो स्पीकर की तरह एक्ट करता है या सॉन्ग पे डिपेंड करता है, कई बार मोनो स्पीकर की तरह भी एक्ट करता है, तो वो इसका एक वो है। साथ ही साथ अगर आप इसमें यूएसबी या एसडी कार्ड लगाते हो तो उससे भी आपको अच्छा खासा आउटपुट देखने को मिल जाएगा। हालांकि यूएसबी से उतना खास बढ़िया आउटपुट नहीं देखने को मिलता, बट बाकी सारे सोर्सेज से अच्छा आउटपुट आपको देखने को मिल जाता है। ये स्पीकर सराउंड साउंड है, आपके मेन ड्राइंग रूम में रखे जाएंगे या फिर आपके मेन टीवी के पास रखे जाएंगे, टीवी यूनिट के पास, जहाँ पे इसका आप पूरा मजा देखने वाले हो। तो उसके लिए आप डेफिनेटली इसको ऑक्स के थ्रू ही अपने सिस्टम से कनेक्ट करोगे और वहां पर आपको बहुत कमाल का सराउंड साउंड देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपको 5.1 का बहुत बढ़िया साउंड देखने को मिल जाएगा। एक फीचर मेरे को इसका और कमाल का लगा कि जस्ट फॉर एग्जांपल आपने 5.1 स्पीकर्स कनेक्ट कर लिए हैं, बट आप चाहते हो कि इसको 2.1 में चलाना, कई बार आपके रूम में जगह नहीं होती या किसी दूसरे रूम में शिफ्ट कर रहे हो, आप पाँच में से केवल दो स्पीकर कनेक्ट करने वाले हो, तो वहाँ पर आप इसको 2.1 मोड में जब आप चलाओगे तो बाकी तीन स्पीकर जो है कनेक्ट डिस्कनेक्ट हो जाएंगे एक तरह से, उसमें से आवाज़ नहीं आएगी और केवल टू स्पीकर्स और वन वूफर 2.1 आपको साउंड आउटपुट इसमें देखने को मिल जाएगा। इसके अंदर आप अगर रिमोट की बात करते हैं तो रिमोट के अंदर भी आपको बहुत सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं, जो इनबिल्ट प्रीसेट है कि भाई पॉप, रॉक, जैज, क्लास, इतने सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं, तो उनमें भी आप चला सकते हो। तो केवल एक सिंगल बटन में आप बहुत सारी चीज़ चेंज कर सकते हो। और रिमोट इसका सबसे हाईलाइटिंग फैक्टर है कि एक बार में एक क्लिक में सारे फीचर्स चेंज हो गए।
तो अगर आपको स्पीकर्स बाय करने हैं जो कि around around ten thousand rupees के आते हैं तो मैंने बायो में लिंक डाल दिया, आप वहाँ जाकर चेकआउट कर सकते हो। स्पीकर बहुत बढ़िया है, साउंड आउटपुट काफ़ी अच्छा है और इतने सारे फीचर्स के बाद इन स्पीकर का प्राइस है टेन थाउज़ेंड रुपीज़ और टेन थाउज़ेंड रुपीज़ में ये स्पीकर बहुत ही कमाल के है। आपके स्पीकर में बहुत एवरेज साउंडिंग स्पीकर्स होते हैं, तो उनसे बढ़िया आप टेन थाउज़ेंड इनमें इन्वेस्ट करो, पाँच दस साल के लिए स्पीकर कहीं नहीं जाएँगे और आपके Living Room की शान बढ़ाएँगे और आपकी साउंड एक्सपीरियंस बहुत ही अमेजिंग कर देंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए, अगर आपको स्पीकर्स बढ़िया लगे तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके मैंने लिंक दे दिया, आप वहाँ जाके परचेज कर सकते हो। और ये वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना ताकि वो भी ऐसी कमाल की वीडियोस देख पाए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके। मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a nice day.